हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होगी। ERAWORLD में आपका स्वागत है। और चैनल को जो है लाइक कमेंट सब्सक्राइब करते रहिए। आप लोग कमेंट वमेंट करते नहीं। कमेंट जैसे एक आया है जो इसको नोटिस किया गया है, उसमें जो है एक मतलब गणपूर्ति के लिए एक बटे पाँच और एक एक बटे दस में जो है थोड़ा सा उनको कन्फ्यूजन है। तो भाई साहब अब हमने जो है तो कई जगह से कई रिसोर्सेज जो चेक किया तो वो जो है एक बटे पाँच ही है। बाकी आप भी अगर कहीं से जो है चेक कर पा रहे हैं तो जो है आप देखिएगा, थोड़ा सा अपना कन्फ्यूजन दूर करिएगा। एक बटे पाँच ही होता है। और बाकी और भी इस पे जो है हम लोग फोकस कर रहे हैं कि जो है कंटेंट गलत नहीं दिया जाएगा। मिस्टेक जो है मिसप्रिंट हो जाए वो बात अलग है, लेकिन कंटेंट गलत नहीं दिया जाएगा। एक बटे पाँच ही है मैक्सिमम जगह हमने देखा। बाकी अगर आप कहीं से ये रिसोर्स में देखे हैं कि एक बटे दस होता है तो जो है फ़िलहाल एक बार मिला लीजिएगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप गलत हैं, लेकिन जो है एक बार मिला लीजिएगा। तो ग्यारह एम से हम बता दें कि हमारा फ्री क्विज हो रहा है और बारह पी एम से हमारी पेड क्विज हो रही है। ठीक है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे दिए गए नंबर से आप संपर्क करके जुड़ सकते हैं। आज हमारा जो है दसवां वीडियो है और एक नया लेक्चर जो है चैप्टर शुरू हुआ है, पाँचवा चैप्टर हमारा उत्तर प्रदेश में कृषि व्यवस्था। ठीक है, पांचवा चैप्टर है हमारा, आज नया चैप्टर शुरू किया गया है। दो दिन में ये भी खत्म हो जाएगा। एक चैप्टर और बच रहा है, उसे ख़त्म करने के बाद हमारा लगभग GRAMIN PARIVESH खत्म हो जाएगा। टॉपिक सिर्फ एक बचेगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार की योजनाएँ, जिसको हम जो है बाद में पढ़ाएंगे जब एग्जाम की डेट आ जाएगी उसके बाद, क्योंकि उसमें जो है योजनाएं होती हैं और योजनाएं खूब सारी पूछी जाती हैं, तो उसको हम बाद में पढ़ाएंगे। फिलहाल अभी जो जैसे चल रहा है ऐसे चलेगा। आइए देखते हैं जो है को जो है ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इसलिए जो है टॉपिक पे बात करते हैं सीधा। उत्तर प्रदेश में कृषि व्यवस्था। देखो, कृषि का संबंध किससे है, कृषि कैसे होगी? एक भूमि पर कृषि होगी, ठीक है, क्या होगा? भूमि होगा, उस पर क्या उगेगी? फसल, ठीक है। फिर फसल से क्या होगा? उत्पादन होगा। यह उत्पादन कहाँ जाएगा? बाजार में, ठीक। बाजार से फिर कहाँ जाएगा? यह मंडियों में, और मंडियों में फिर इनको क्या मिलेगा? मूल्य मिलेगा, ठीक है। और फिर ग्रामीण जो जीवन होगा वो सुचारू रूप से चलेगा। समझ में आया? एक कृषि होगा, कृषि पे वहाँ पे जो है जहाँ कृषि क्षेत्र होगा वहाँ भूमि होगी, भूमि पे फसल उगाई जाएगी, फसल में उत्पादन होगा, उत्पादन बाजार में जाएगा, मंडियों से संपर्क होगा, वहाँ से उनको पैसा मिलेगा और ग्रामीण जीवन क्या होगा? उच्च हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए आवश्यक चीज़ें क्या-क्या हैं? जैसे कहीं-कहीं सिंचाई किसके द्वारा होती है? नहरों के द्वारा, फिर क्या होगा, झील उल होता है, वहाँ से सिंचाई होती है, पंप होते हैं, नदी होती है, या फिर वर्षा का जल होता है, या कुआँ होता है। इससे क्या होती है, हमारे भारत में सिंचाई होती है, या उत्तर प्रदेश में क्या होती है, सिंचाई होती है। जैसे नहरों के द्वारा, झील के द्वारा, पंप के द्वारा, नदी के द्वारा, वर्षा जल द्वारा, कुओं के द्वारा। ठीक, बात समझ में आ रही है कि मतलब कृषि व्यवस्था किस तरीके से जनरेट की जा रही है। ठीक है, इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं। तो देखो, हमारा जो भारतीय, भारत की जलवायु है कैसी है, उष्णकटिबंधीय है, उष्णकटिबंधीय है। यूपी में वर्षा बंगाल की खाड़ी के मानसून से होता है। यूपी में जो अधिकांश वर्षा होती है वो कहाँ से होती है, बंगाल की खाड़ी से होती है। बंगाल की खाड़ी से जो मानसून उठता है वहीं से वर्षा होती है। देखो दूसरा पॉइंट हमारा क्या लिखा गया है कि भारत का कुल खाद्यान्न 16% उत्पादन उत्तर प्रदेश करता है। मतलब भारत में जितना भी खाद्यान्न का उत्पादन हो रहा है उसको जो है उत्पादन कौन करता है, 16% हमारा उत्तर प्रदेश कर रहा है। ठीक है, उत्तर प्रदेश की अगर फसल के बारे में बात करें तो जैसे हमारा गन्ना हुआ, तिलहन हुआ, चावल, आलू, मक्का, मूंगफली, कपास और गेहूँ, ये सब उत्तर प्रदेश की क्या है, प्रमुख फसलें हैं। ठीक है, याद कर लेना, मतलब जानते ही होंगे, जो उत्तर प्रदेश के निवासी होंगे वो तो जानते ही होंगे। बाकी आगे अगर हम देखें, उत्तर प्रदेश में कृषि योग्य भूमि अगर बात की जाए, उत्तर प्रदेश में कृषि योग्य भूमि कितने परसेंट है, 20% है। ठीक है, उत्तर प्रदेश की 73% को डाटा बेस थोड़ा सा क्वेश्चन बन सकता है। उत्तर प्रदेश में कृषि योग्य भूमि कितनी परसेंट है, अगर क्वेश्चन हमें मिल जाए 20% है। 73% जनसंख्या किस पर निर्भर करती है, तिहत्तर, उत्तर प्रदेश की 73% जनसंख्या हमारी जो है कृषि पर निर्भर है। यूपी का कृषि विभाग जो है कब गठित किया गया था, अठारह सौ अट्ठावन में। ठीक है, और 1880 में भू अभिलेख विभाग जोड़ा गया था। ठीक, उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ये जो पीडीएफ है, ये जो पेड ग्रुप है उनको तो भेज दिया गया है, पीडीएफ पेड ग्रुप में हैंड रिटन नोट्स के रूप में पूरा भेज दिया गया है, और जो भी जुड़ना चाहते हैं पेड ग्रुप से जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। ठीक, आइए देखते हैं। ठीक, इसमें आने से पहले हम थोड़ा सा और भी चर्चा करेंगे। जब हमारा एक्ट आया था 1919, 1919 एक्ट आया था तो प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया। तो जब प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया तो स्वतंत्र विभाग बनाया गया। किसको? कृषि को। ठीक है, कृषि विभाग में उपज को बढ़ाने के लिए, पशुपालन के लिए, पशुपालन के लिए, गन्ना उत्पादन के लिए, गन्ना उत्पादन के लिए, भूमि संरक्षण के लिए, भूमि संरक्षण के लिए क्या बनाया गया था? 1919 एक्ट में ही यह किया क्या किया गया था, लागू किया गया था। ठीक है, जब बात आती है 1976 की, एक मिनट, बात आती है अब किसकी? 1976 की बात आती है। 1976 में कृषि विपणन विभाग अलग कर दिया गया। 1976 में जो हमारा कृषि विपणन विभाग था वो क्या किया गया? अलग कर दिया गया। ठीक है, उत्तर राज्य बीज मानव प्रमाणीकरण संस्थान बनाया गया। उत्तर प्रदेश में कृषि अनुसंधान परिषद का गठन किया गया। तो कई सारी चीज़ें इसमें जोड़ेंगी। डाटाबेस क्वेश्चन है, कुछ ना कुछ चीज़ें आ सकती हैं। तो जैसे ये पूछ लिया जाए कि कृषि विपणन विभाग उत्तर प्रदेश में कब अलग किया गया, तो कब अलग किया गया? 1976 में अलग किया गया। ठीक, अब आते हैं इस टॉपिक पर जो हमारा ऊपर लिखा है, दिख रहा है, उत्तर प्रदेश में हरित क्रांति। देखो, उत्तर प्रदेश में अगर हरित क्रांति की बात करें तो कब से शुरू है, तो इसके बारे में जानने से पहले हम पहले जानें कि हरित क्रांति कब से शुरू है। जैसे ये देखिए, नॉर्मन बोरलाग इसके क्या थे? जन्मदाता थे। तो नॉर्मन बोरलाग जन्मदाता थे, ये कहाँ के थे? यूएसए के वैज्ञानिक थे। जो है जन्म तो इनका जो है मैक्सिको में हुआ था, लेकिन ये यूएसए के क्या थे? जन्म you USA के वैज्ञानिक थे। तो 1950 में इन्होंने इसको शुरू किया, हरित क्रांति को शुरू किया, और इतना ज़्यादा उत्पादन, इतना ज़्यादा बढ़ावा हुआ और काफ़ी जो है लोगों की सेवा के लिए इनको जो है इस टाइप से 1970 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला। ठीक है, तो इसके जन्मदाता कौन है? नॉर्मन बोरलाग। कहाँ पे? विश्व स्तर पर, विश्व स्तर पर बात की जा रही है। 1950 में इन्होंने शुरुआत की और 1970 में इनको क्या मिला? नोबेल पुरस्कार मिला। पूछा जा सकता है इनके बारे में। पॉइंट, टोटल पॉइंट पे बात कर रहा हूँ, इधर उधर की बातें ना करके सीधा पॉइंट पे बात कर रहा हूँ। जो आपका क्वेश्चन बन सकता है वही लेके आया हूँ, और बा-, बाकी फालतू चीज़ें तो मतलब इंक्लूड करने इसका कोई मतलब नहीं। 10 15 20 मिनट का ही वीडियो बना, बनाता हूँ, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाता हूँ इसीलिए। तो ये सारे क्वेश्चन जो इसमें वह एक लाइन में लिखा गया है, इसका मतलब कि वो क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए वो लिखा गया है। ठीक है, आइए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। जैसे अब आते हैं हमारे देश के बारे में बात की जा रही है। एम एस स्वामीनाथन भारत में जन्मदाता थे।
भारत में जन्मदाता कौन थे? एम एस स्वामीनाथन। इन्होंने उन्नीस सौ छाछठ में क्या किया? शुरुआत किया। और उन्नीस सौ सड़सठ में इनके कार्यों से जो है इतना ज़्यादा उत्पादन हुआ, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश जो है इतना ज़्यादा मतलब उत्पादन शुरू हुआ कि उन्नीस सौ सड़सठ में इन्हें पद्मश्री मिला। और फिर इसमें जब अच्छे से देखा गया कि नहीं बहुत ही अच्छा जो है रिस्पांस मिल रहा है, तो फिर इनके ही कार्य के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड मिला और फिर उन्नीस सौ नवासी में इन्हें पद्म विभूषण अवार्ड मिला। तो जब हम उत्तर प्रदेश में हरित क्रांति की बात करते हैं, जब हम उत्तर प्रदेश में हरित क्रांति की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि उस समय हमारे जो है उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन थे? चौधरी चरण सिंह थे। देखिए इसमें लिखा है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी चरण सिंह। राज्यपाल कौन थे? विश्वनाथ दास थे। ठीक है, ये जो फर्स्ट फेज की बात की गई है, फर्स्ट फेज मतलब अब जब स्वामीनाथन ने छाछठ में शुरू किया था तो उत्तर प्रदेश में भी लागू हुआ। तो हुआ क्या कि उन्नीस सौ अड़सठ से अट्ठासी तक को फर्स्ट फेज में रखा गया और इसी के बाद हमारा आया सेकेंड फेज। जब सेकेंड फेज हमारा आया तो ये कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ नब्बे से शुरू किया गया। और उस समय की हम बात करें, जब हमारे उन्नीस सौ नब्बे की बात करें, उन्नीस सौ नब्बे की अगर हम बात करें तो उस समय हमारे सीएम कौन थे? मुलायम सिंह यादव। मुलायम सिंह यादव जी थे। और राज्यपाल थे सत्यनारायण रेड्डी। सत्यनारायण रेड्डी जी थे। ठीक है, तो इस वाले क्षेत्र में क्या हुआ कि जैसे कि हमारा हरियाणा, ध्यान देना थोड़ा थोड़ा ध्यान देना इसमें। तो जैसे कि अब हम बात करते हैं हरियाणा, पंजाब और यूपी पक्का पश्चिमी क्षेत्र, राजस्थान का भी कुछ क्षेत्र पहले चरण में खूब सफलता मिली। फर्स्ट फेज में हरियाणा, पंजाब, यूपी का पश्चिमी क्षेत्र, राजस्थान का कुछ क्षेत्र पहले चरण में सफलता मिली। पहले चरण में जो रबी की फसल थी, रबी की फसल, गेहूं की फसल में सफलता मिली, रबी की फसल में पहले चरण की बात कर रहे हैं। और जब सेकंड चरण की बात की जाए तो खरीफ की फसल, तो इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहले चरण में जब शुरू हुआ था 1968 से 1988 तक, उसमें किस फसल को सफलता मिली थी? रबी फसल को, यानी कि रबी फसल का गेहूँ। और अगर खरीफ फसल की बात की जाए तो ये दूसरे चरण में, यानी कि 1990 के बाद के चरण में इसमें सफलता मिलना शुरू हुआ, जैसे कि चावल में। ठीक, तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को समझ में आ, आ रहा होगा। अब आता है हमारा जो है राज्य कृषि मंडी परिषद। राज्य कृषि मंडी परिषद की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हो सकता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1973 में हुई थी। ठीक, 1973 में जब हुई थी तो उस समय जो है डॉक्टर चिन्ना रेड्डी हमारे उत्तर प्रदेश के क्या थे? राज्यपाल थे। और हमारे उत्तर प्रदेश के उस समय मुख्यमंत्री कौन थे? हेमवती नंदन बहुगुणा जी थे। ठीक, अब आता है अगला चरण। 1972 से 1973 में लक्ष्य रखा गया। 1972 और 1973 में क्या लक्ष्य रखा गया कि राज्य की आय लगभग एक दशमलव नौ दो करोड़ हो और उत्पादन, ये आय की बात कर रहा है, आय कितना हो? एक दशमलव नौ दो करोड़ हो और उत्पादन कितना हो? उत्पादन हमारा कितना हो? सैंतीस दशमलव नाइन शून्य लाख मीट्रिक टन। ठीक है, तो ध्यान रखना उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर की जब बात की जा रही है तब की, तब का ये डाटा है। उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर की जब बात की जा रही है तब का ये डाटा है। आय कितना था? एक दशमलव नौ दो करोड़, उत्पादन सैंतीस दशमलव नाइन शून्य लाख मीट्रिक टन। लिख लेना, याद कर लेना। अब बात आती है वर्तमान की, बात कर लें हम थोड़ा सा, थोड़ा सा अब हम क्या बात करेंगे, वर्तमान की बात करेंगे। वर्तमान यानी कि 2018 और 19 की बात करें तो राज्य की आय लगभग कितनी हो गई? अठारह सौ पैंतीस दशमलव एक चार करोड़। समझ रहे हैं? देखिए एक दशमलव जो है नौ दो करोड़ से हमारी आय अभी वर्तमान में अठारह उन्नीस में कितना हो गया है? अठारह दशमलव तीन पाँच करोड़। और जो उत्पादन है, उत्पादन वर्तमान का ही पूछा जाएगा ना, ये वाला डाटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, छः सौ छब्बीस दशमलव चार पाँच करोड़। ठीक है, करोड़, करोड़ नहीं, यहाँ पे लाख मीट्रिक टन लिखना है, लाख मीट्रिक टन। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ कि इन डाटा को आप नोट कर चुके होंगे और इसको याद कर लेंगे। ठीक, तो अब बात आती है कि इसका लक्ष्य क्या रखा गया है। अगर लक्ष्य की बात की जाए तो इसका लक्ष्य क्या रखा गया है, लक्ष्य लक्ष्य क्या रखा गया है, तो जैसे कि बेहतर भंडारण सुविधा उपलब्ध कराना, ठीक है, व्यापार निर्माता विक्रेता और समितियां बनाना इसका लक्ष्य रखा गया है। जो हमने डाटा लिखवाया है उसको याद जरूर कर लेना, नोट कर लेना, ठीक है। और जब नोट कर लोगे तभी सारी चीज़ें बनेंगी जो डाटा है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। बाकी आज के लिए इतना ही। कल ये वाला चैप्टर ख़त्म हो जाएगा और फिर एक चैप्टर बचेगा, उसको भी पढ़ा देंगे। ये हमारा कॉल या व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, ठीक है। बाकी किसी कोर्स में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो ओपन है, भी चल रहा है। उसके कोर्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दें अगर आप लोगों को। तो ये देखिए हमारा ये वीडियो का कोर्स है, ये हमारा लेखपाल का, ये मेंस के लिए चल ही रहा है, जो लोग जुड़े हैं वो तो जानते ही होंगे। ये हमारा प्री का पंद्रह तारीख से शुरू हो चुका है। इनलाइटमेंट नामक जो कोर्स है हमारा एक मार्च से शुरू हो रहा है और एक मार्च से जब हमारा शुरू हो रहा है तो इसमें आप अभी एडमिशन ले सकते हैं, अभी ये ओपन है। और फिर जो है दो महीने में लगातार जो है आपको तैयारी करवाई जाएगी और ज़बरदस्त तरीके से कोर्स को कंप्लीट कराया जाएगा। तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं बार-बार कहता नहीं हूँ। यह आज हमारा जो है पाँचवें चैप्टर का पार्ट वन ख़त्म हुआ और पार्ट टू से ये पूरा जो है चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। एक चैप्टर और बचेगा, नेक्स्ट वीक में उसे ख़त्म करके फिर प्रैक्टिस शुरू करवा दूंगा, ठीक है। और पूरा वीडियो जो लोग नहीं देखे हैं वो यूट्यूब चैनल पर जाएं और पूरा वीडियो हमारा देखें। जो भी हमारा नौ वीडियो हो चुका है, आज दसवां वीडियो है, बारह तेरह वीडियो में ये ख़त्म हो जाएगा। जो हमारी केंद्र सरकार की योजनाएं और राज्य सरकार की योजनाएं हैं उसे बाद में पढ़ाया जाएगा, फिर प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। सपोर्ट बनाए रखेंगे, लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करते रहिए, कमेंट देके करके आप अपना जो है सहयोग जरूर प्रदान करें, ठीक है, सुझाव देते रहें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।